आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ तो देखो question में का आगा bar graph given below 100 number of student in 1000 in 1000 who joined ADDA 2474 bank, SSC and railway in five different years study the following graph carefully and answer the following questions that follow देखो अब bank है SSC है और railway तीन exam है उसके लिए तीन पिलर है पहला bank का हो गया दूसरा SSC का तीसरा railway के लिए और five different years 2014, 15, 16, 17, 18 five different years हो गए ठीक है हमसे question में क्या पूछ रहा है in 2014 number of student qualified in exam 50% 25% and 20% in banking banking में कितना होगा देखो 50% SSC में 25% और railway में 20% respectively out of total student who joined ADDA 2474 banking, SSC and railway in 2014 respectively तो कह रहा है कि 2014 में जितने लोगों ने join किया था उसमें 50%, 25% और 20% ने qualify किया है find average number of student find average number देखो average number find out करना है of student qualified qualified in banking and SSC in 2014 and how much more than who qualified in railway in 2014 तो सबसे पहले हमें तीनों का number find out करना है कि railway में कितने qualify हुए, banking में कितने और SSC में कितने अगर हम बात करें total student who joined की बात करें तो देखो SSC तो इस point को represent कर यह 2014 में इतने join हुए थे तो यह कितने है 25,000 है यह इस point की बात करें तो 45,000 है क्योंकि इन thousand में given है हमें और इस point की अगर हम बात करें देखो 40 से 45 के बीच में लाई करता है और 40 से 45 के बीच में 5 lines है तो और एक line की value कितनी होगी 1 होगी तो यह तो इस line पर 41 इस line पर 42 तो यहां पर कितनी होगी 42,000 होगे इस point की अगर हम बात कर रहे थे तो इस पर 25,000 है तो SSC में देखो फैला पिलर एक बैंक के लिए तो बैंक में कितना होगे 25,000 SSC सेकेंड पिलर है 25,000 का 50% qualify हुआ है तो 25,000 का 50% कितना होगा बारह जार पांस हो लिख सकते हम 25,000 का 50% बारह जार पांस हो गया ऐसे हम number of student qualified in SSC की भी बात कर लेते है number of student qualified in SSC SSC में देखो कितना 25% qualify हुए और SSC में student join कितने किया था 45,000 तो 45,000 का 25% qualify किया है 25 divided by 100 तो 2,0 से हमने 2,0 काट दी तो 45 multiply by 25 करेंगे तो हमारे पास 1125 आएगा तो 1125 और 1,0 तो 11,250 student होगे यहां पर 11,250 student होगे ऐसे ही हम railway की भी बात कर लेते है number of student qualified in railway number of student qualified in railway तो railway में देखो join कितनों ने किया था 42,000 ने join किया था और qualify कितने में 20% तो 42,000 का 20% 20% 20,0 से हमने 2,0 काट दी तो 42 into 284 और 2,0 तो 8400 students जो है railway में qualify किया है तो अब हम से देखो क्या पूछ रहा है find average number of student qualified in banking and SSC in 2014 तो average number की जब हम बात करेंगे तो average of student who qualified in banking and SSC banking and SSC तो क्या होगा इन दोनों का sum divided by 2 तो दोनों में sum कितना होगा 12,500 और 11,250 12,500 प्लस 11,250 और divide by 2 कर देंगे क्योंकि number of outcome कितना हमारे पास 2 है तो 12,500 और 11,250 को add करेंगे 23,750 तो average आएगा हमारे पास average कितना आएगा 11,800 पिचेतर 11,800 पिचेतर यह हमारे पास average आगया average of student qualified in banking and SSC और how much more than who qualified in railway अब देखो railway में qualified कितना है 8,400 है तो 8,400 से यह कितना जादा है तो more की बात कर ले हम कितना जादा है तो more is equal to 11,800 पिचेतर माइनस में qualified in railway जो है वो माइनस कर देंगे तो 8,400 माइनस करेंगे तो हमारे पास बचेगा 4,400 पिचेतर यही क्या होगा हमार आंसर तो 4,400 पिचेतर जादा है लेलवे से अब देखो 4,400 पिचेतर option 3 में given है तो हम कह सकते है option 3 is the correct answer Classics to 12 से लेके Need IIT जेही Means और Advanced के लेवल तक 10 मिलियन से जादा स्टुडेंट्स का भर हो सा आज जी डाउनलोड करें डाउटने टाप यह WhatsApp कीचे अपने डाउट्स 8,400 चार्सो पर